पूरे के सैक्डो नौजवान नाइम भाई का गुरूप और उनके मानने आले हमारे एजाज पापे जो पार्टी का रमजानपुरे के हिस्से में काम काच करते हैं। उन सब साथियों का आज पार्टी में समुलियत का फैसला हुआ, उनका फूल हर किया गया और जल्द ही रमजानपुरे के हिस्से में एक प्रोग्राम करके इनका एरिये में फूल हर किया जाएगा और भी लोगों को जोड़ने की इनसे बात चीत हुई है। रमजानपुरा जो बीस साल से आज के मंतरी का हलका है, मगर बारिस होने के बाद वहाँ चलना फिरना मुश्किल हो जाता है। ऐसे वक्त में वहाँ पर काम काच किस तरह हो, हमें भी नौजवानों की टिम की जरूरत है। और यह ऐसे नौजवान हैं जो समाज में कौम की खिदमत करने का जज़बा है और इनके साथ मिल जूलकर हम काम करना चाहते हैं। और दूसरा इनसे मैंने यह कहा कि जो रमजानपुरे का हिस्सा हो गया, यह मालड़ा का हो गया, बाग महमूद हो गया, दरेगाओं का हिस्सा हो गया, इन सब हिस्से में आबादी तो हमारी माइनोरिटी की बहुत बढ़ गई है। मगर ओटर जो है, जो ताइडाद होना चाहिए वो नहीं है, हम कोशिस कर रहे हैं कि एक मुहीम के तहट इन सब हिस्सों में ओटर लिस्ट में नाम बढ़ाने का और जो लोग वहां रहने लगे हैं, उनका नाम ट्रांसफर करने की कोशिस करें, इसके लिए एक मुहीम करने की कोशिस करेंगे, और हम यही चाहिते हैं कि आउटर के वो सब हिस्से जहां लोग रहने लगे हैं, मगर अपनी ओट वहां पर नहीं है, तो वो इसमें बेडारी पैदा करें और लोगों को समझाए कि वो इस हिस्से में जहां वो रह रहे हैं, वहीं उनकी ओड क्यों जरूरी है, आने वाले वक्त में हिंदुस्तान के हालात और कानून रोज बदल रहने कुछ ना कुछ उसमें चेंजेस हो रहे हैं, ऐसे हालात में हमारी ओड जहां हम रहते हैं, वहां क्यों जरूरी है, दूसरा यह कोई भी सियासी पार्टी हो, हर सियासी पार्टी जो है, वो ओड बेंग की राजजीती करती है अगर हमारी ताइदाद वहां ओड की बढ़ी रहेंगी तो कोई भी सियासी पार्टी है वो हम पर तवज्जे और ध्यान जादा रहेंगी तो हम कोशिज यही करेंगे कि बड़ी ताइदाद में आउटर के इन सब हिस्से में ओड बढ़ लोगों काम काज करें वो जो भी तरीके से समाजी खिद्मत की जा सकती है उन सब मामलात में पड़ चल कर सले पार्टी के लिटरान पार्टी की सदर सान हिंद हर वक्त पार्टी इनके साथ रहेंगी जो भी जरूरत पाई इनको जब भी पार्टी की रहेंगी पार्टी इनक साना बसाना चलेंगी